हेलो स्टूडेंट्स, तो होपफुली मुझे लगता है कि आपने लास्ट टाइम जहाँ तक मैंने आपको बताया था वहाँ तक आपने क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया है। तो अभी आगे चलते हैं और आपने जो है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि आपकी बोर्ड क्लास है, तो आपने कंटिन्यूटी में जितना हो पाएगा हमने उसको कंटिन्यूटी में स्टडी रखना है, क्योंकि मेरी कोशिश है कि मैं आपको लॉकडाउन में ही बहुत सा पार्ट जो है वो सिलेबस का करवा दूँ। तो आपने ऐसा नहीं समझना है कि आपको कोई छुट्टियाँ हैं या आप लोग रिलैक्स होकर बैठ जाओ, आपने कंटिन्यूटी में उसको स्टडी करते चलना है। तो आगे चलते हैं आज क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ, जो एक्सरसाइज हम कर रहे थे। क्वेश्चन नंबर 15 है, हमें फाइंड आउट करना है A square minus five A plus six I, जहाँ पे ए मैट्रिक्स आपको दी हुई है। आपको इस चीज़ को फाइंड आउट करना है। ए मैट्रिक्स दी है two zero one, two one three and one minus one zero. तो यहाँ पे स्टूडेंट्स अब हमें सबसे पहले जो चीज़ मुझे फाइंड आउट करनी है, मैं इसकी एक एक टर्म को निकालूंगा और फिर लास्ट में इन सबको यहाँ पे पुट कर दूंगा। तो जैसे मैं ए स्क्वायर निकालने वाला हूँ, अब ए स्क्वायर की अगर बात करूँ तो ए स्क्वायर हम सब जानते हैं कि ए स्क्वायर कैसे आएगा, ए इंटू ए मैट्रिक्स करके। तो ए मैट्रिक्स लिख दी two zero one two one three one minus one zero into फिर A matrix two zero one two one three one minus one zero. अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, तो मल्टीप्लाई करने का तरीका मैंने आपको बताया था, पहले की रो लेंगे और दूसरे के कॉलम। तो पहले की रो से दूसरे को हर दूसरे के हर कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे। तो पहला एलिमेंट आ जाएगा टू टू ज़ा four plus zero into two zero plus one into one one. तो अभी पहली रो से पहला कॉलम हुआ, उससे पहला एलिमेंट आ गया। अब अगला पहली रो से दूसरा column, two into zero zero plus zero into one zero plus one into minus one minus one. अब फर्स्ट रो से लास्ट कॉलम बचता है, टू वन ज़ा two plus zero into three zero plus one into zero zero. Similarly अब दूसरी रो से तीनों कॉलम, टू टू ज़ा four plus one into two two plus three into one three.
अब दूसरी रो से दूसरा column, two into zero zero, one into one one, three into minus one minus three. अब दूसरी रो से तीसरा कॉलम, टू वन ज़ा two, one into three three and three into zero zero. अब लास्ट रो से तीनों कॉलम उसी तरीके से आ जाएंगे, one into two two plus minus one into two minus two plus zero into one zero. अब थर्ड रो से दूसरा column, one into zero zero minus one into one minus one, zero into minus one zero. Now third row से third column, one into one one minus one into three minus three, zero into zero zero. तो ऐसे आप ए स्क्वायर निकलेगा। तो कोई गलती मत कर दे, कर देना यहाँ पे कि ए स्क्वायर में हर एलिमेंट का स्क्वायर ही कर देना, वो गलत हो जाएगा। ए स्क्वायर कैसे आया? ए स्क्वायर आया ए इंटू ए। कई लोग करेंगे ऐसा कि हर एलिमेंट का स्क्वायर ही लग पड़ेंगे करने, वो गलत है भाई। मैट्रिक्स में A square is A into A, okay. तो यहाँ पे ये A matrix into A matrix दोनों मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई करके आने वाला है। तो ये कितना आ गया अब आपके पास, ए स्क्वायर बन के आ गया मेरे पास four plus one five minus one two, four plus two six plus three nine, one minus three minus two, two plus three five, two minus two zero, minus one minus two. देखो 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 सभी करो कैलकुलेट, आप लोगों ने भी मेरे साथ साथ कैलकुलेशन करते चलनी है। आपका आना चाहिए five minus one two, nine minus two five and zero one minus zero minus one minus two. तो this is your A square. अब, अब मुझे फाइव ए भी निकालना है, तो फाइव ए भी निकाल लेता हूँ। फाइव ए तो सिंपल निकल आएगा, फाइव इंटू ए, हर एलिमेंट को फाइव से मल्टीप्लाई करके five A will be five into this two zero one two one three one minus one zero, multiply कर दिया, फाइव टू ज़ा टेन ज़ीरो फाइव, फाइव टू ज़ा टेन फाइव फिफ्टीन, फाइव वन ज़ा फाइव माइनस फाइव ज़ीरो। ठीक है, तो ये आपके पास फाइव ए हो गया। अब आपके पास बचा सिक्स आई निकालने को, और फिर इन सब की वैल्यू मैं इसमें पुट कर दूंगा। Six I, six into identity matrix, identity matrix three cross three की one zero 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 one zero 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 one, तो इसके हर एलिमेंट को सिक्स से मल्टीप्लाई किया तो six zero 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 six zero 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 six. तो ये तीनों चीज़ें आ गई मेरे पास। मेरे पास ए स्क्वायर भी आ गया, फाइव ए भी आ गया, सिक्स आई भी आ गया। अब मैंने यहाँ वैल्यू डाल देनी है और आंसर मेरे पास आ जाएगा। तो जैसे मैं यहाँ पे अब वैल्यू डालूँगा इसमें। होपफुली मुझे आपने नोट डाउन कर लिया होगा और साथ साथ आपने भी कैलकुलेशन करते चलनी है। ऐसा नहीं है कि आप लोग इसको जो है वो सिर्फ सुनते रहें, साथ साथ आप अपना पेन भी चलाएं, क्योंकि आप लोग करते चलेंगे तो आपको वो चीज़ आती भी जाएगी। मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन की जितनी प्रैक्टिस हो सकती है उतनी करो। बार बार बुक में जो एग्जाम्पल दिए हैं उनसे मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई करना सीखो। मल्टीप्लाई करना बिल्कुल आसान है, पहले की रो को दूसरे के हर कॉलम से करते जाना है। जब एक रो से सारे कॉलम हो बैठे तो फिर अगली रो से सारे कॉलम, फिर अगली रो से। अब ये था मेरे पास ए स्क्वायर जो हमने निकाला था, फाइव ए सिक्स आई, यहाँ डाल देते हैं। ए स्क्वायर लिख दिया जी, five minus one two, nine minus two five, zero minus one minus two, ये आ गया तुम्हारा A square. Minus five A, five A ये रहा तुम्हारा ten zero five, ten five fifteen, five minus five zero and plus six I, इसमें इसको ऐड कर देना है, six zero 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 six zero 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 six. तो अब ये सिंपल मल्टीप्लिकेशन और यहाँ पे हमारे पास sorry simple addition and subtraction बचती है। एडिशन सब्ट्रैक्शन याद करो, याद करो ज़रा, अगर आप लोग तुम याद करोगे तो सबसे पहली एक्सरसाइज में मैंने बताया था कि एडिशन सब्ट्रैक्शन में कोई बड़ी दिक्कत नहीं है, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को ऐड और सब्ट्रैक्ट करना है। तो ये तो एकदम से तुम कर सकते हो। देखो ज़रा कितना बन गया। पहले चलो इसको कर लेते हैं, इन दो को, इसको बाद में कर लेते हैं। Five minus ten minus five minus one minus zero minus one two minus five minus three, nine minus ten minus one, क्योंकि सीधा कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को minus two minus five minus seven, five minus fifteen minus ten, zero minus five minus five, minus one minus into minus plus, तो minus one plus five it is four, and minus two minus zero it is minus two, plus six zero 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 six zero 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 six. अब सिंपली इनको हमें ऐड करना है। ऐड करके बताओ मुझे क्या आंसर आ गया। हम्म, करो करो करो, सब अपनी कॉपीज पे चेक करना है फिर आपने मेरे साथ कि इनको तुम ऐड करोगे तो तुम्हारे पास क्या आंसर आने वाला है। तुम्हारे पास दस सेकंड का टाइम है, करो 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 इसको फटाफट, बताओ आंसर आना चाहिए तुम्हारे पास।
क्या आंसर आएगा देखो, minus five plus six, minus sorry plus का वन, इट इज प्लस का one and minus one plus zero, minus one minus three plus zero minus three, minus one plus zero minus one minus seven plus का six, minus one minus ten plus zero minus ten, minus five plus zero minus five, four plus zero four, minus two plus six plus का फोर। तो ये तुम्हारे पास इसका आंसर आने वाला है। और ये जब, जब तुम यहाँ तक सॉल्व कर दोगे तब तुम्हें फुल मार्क्स अवार्ड हो जाएंगे। तो ये क्वेश्चन जो है तुम्हें वो फोर मार्क्स में पूछा जा सकता है। तो ध्यान रखना था कि मुझे एक मैट्रिक्स दी थी, सिंपली कुछ नहीं करना था, हर एक की वैल्यू निकालनी थी और फिर यहाँ पुट कर देनी थी जो आपको पूछा गया था। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, वो तुम्हें होमवर्क है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में भी एक मैट्रिक्स ऐसी ही ए दी है और वहाँ पे एक इक्वेशन बनाई है, उसको तुम्हें प्रूव करना है। वहाँ पे भी तुम्हें इसी तरीके से फाइंड आउट करना है। बट वहाँ पे एक जो पॉइंट है वो मैं तुम्हें बता देता हूँ। वहाँ जहाँ तुम अड़ोगे वहाँ पे मुझे ए क्यूब भी निकालना है, ठीक है। तो जो ए क्यूब होता है उसमें थोड़ा सा ध्यान रखना है कि अब ए क्यूब कैसे निकालोगे। ए क्यूब के लिए तुम क्या करने वाले हो, तुम पहले ए स्क्वायर निकालने वाले हो, ठीक है। जैसे मान लो तुम्हें जो वो मैट्रिक्स वहाँ दी है उसमें तुम्हें ए क्यूब निकालना है, तो ए क्यूब के लिए तुम पहले ए स्क्वायर मैट्रिक्स निकालो, ए स्क्वायर जैसे यहाँ निकाली थी, फिर उसको ए मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करो, तब जाके जो मैट्रिक्स आएगी वो ए क्यूब आएगी। अगले क्वेश्चन में तुम्हें ए क्यूब निकालना है, वो ए स्क्वायर इंटू ए करके आएगा। तो पहले ए स्क्वायर मैट्रिक्स निकलेगी, ए स्क्वायर कैसे निकलेगी भाई, ए स्क्वायर निकलेगी ए इंटू ए करके, वहाँ से एक मैट्रिक्स आ गई ए स्क्वायर, उसको फिर ए से करोगे तब ए क्यूब आएगा। तो अगला जो है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ये तुमने ट्राई करना है और ये तुम्हारे को होमवर्क है। नहीं आएगा तो तुमने मुझे जो है वो बताना है कल टेलीफोनिकली, मैं तुम्हें उस क्वेश्चन को करवा दूंगा, ठीक है। अच्छा, अब नेक्स्ट आगे चलते हैं, थोड़ी लेंथी प्रॉब्लम्स हैं इसके आगे जो भी इस एक्सरसाइज के अंदर हैं, और इसी तरह की बहुत सी प्रॉब्लम्स जो हैं वो आपको एनडीए के अंदर भी आई हुई हैं कि जैसे इसके वैल्यू क्या होगा, आपको वो इसकी चार ऑप्शन बना के दे सकता था, जैसा हमने लास्ट क्वेश्चन में किया, उसने चार मैट्रिसेस दे देनी थी चारों ऑप्शन में और पूछ लेना था A square minus five A plus six I की वैल्यू क्या है, या वो मैट्रिक्स कौन सी बनी इन ए बी सी डी में से। तो वो सब तुम्हें किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। इसमें देखो बहुत आसान पार्ट होता है matrix determinant, chapter number three और चैप्टर नंबर फोर, सिंपली सिर्फ एडिशन सब्ट्रैक्शन की बात है। तो डिपेंड करता है कि तुम लोग कितना उसको एडिशन सब्ट्रैक्शन को सही करते हो, क्योंकि एक भी स्टेप पे अगर तुमने कोई गलती कर दी ना प्लस और माइनस करने में, तो क्वेश्चन तुम्हारा वहीं पे ख़राब हो जाएगा। तो ये प्लस माइनस की प्रैक्टिस है और कुछ नहीं है। और ये जो है वो हमारे पास सभी स्ट्रीम्स को पढ़ाया जाता है, कॉमर्स वालों को पढ़ाया जाता है, और बहुत यूज़ इसका तुम देखोगे आगे रहने वाला है। अब आगे चलते हैं। आगे भाई ये जो क्वेश्चन है ये एनडीए में आ चुका है पहले, क्वेश्चन नंबर 17, और H P C E T agriculture type exam में आ भी सकता है। आसान है, कुछ भी नहीं है। इफ़ ए मैट्रिक्स एक मुझे दे दी है three minus two four minus two, और साथ में मुझे एक मैट्रिक्स आई दे दी गई है, और वो मैट्रिक्स आई क्या है, वो है वन वन ज़ीरो ज़ीरो। ठीक है, ये गलत लिख दिया इन्होंने यहाँ पे, it is one zero zero one यार, आई जो है इट विल बी दिस. ठीक है, आई एज यूजुअल जो आपको पता होता है, identity matrix one zero zero one, and we have to find K. आपको स्मॉल के की वैल्यू बतानी है, कब, जब इक्वेशन दे दी है मुझे कि A square is equal to K A minus two I. तो यहाँ पे के की वैल्यू क्या होगी अगर ए स्क्वायर इस मैट्रिक्स का के ए माइनस टू आई के बराबर है, तो ऑब्जेक्टिव में देना है तो वो के की वैल्यू के साथ चार ऑप्शन तुम्हें दे देगा। तो तुम समझ सकते हो कि ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में भी तुम्हारे को पूछा जा सकता है। तो अब देखते हैं इसका सॉल्यूशन। ए स्क्वायर करना है, फटाफट करेंगे सारे। A square three minus two four minus two, इसको इसी मैट्रिक्स से multiply, three minus two four minus two, first row से फर्स्ट कॉलम, फर्स्ट रो से फर्स्ट कॉलम, थ्री थ्री ज़ा nine plus minus two into four minus eight, first row से दूसरा column, three into minus two minus six minus two into minus two plus का फोर, फोर थ्री ज़ा twelve plus minus two into four minus eight, four into minus two minus eight minus two into minus two plus का फोर। तो कितना हो गया, nine plus into minus minus nine minus eight one, minus six plus four minus two, twelve minus eight four, minus eight plus four minus four. तो ये तुम्हारे पास ए स्क्वायर आ चुका है। अब ए स्क्वायर किसके बराबर दिया है, के ए माइनस टू आई के, तो मैं डायरेक्टली इसको कर देता हूँ अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन।
क्या दिया है मुझे according to question? According to question ये चीज़ जो है one minus two four minus four, it is given equal to K into A matrix three minus two four minus two minus two I two into one zero zero one. तो इसको सॉल्व कर देते हैं आगे। ये हो गया one minus two four minus four is equal to three K minus two K four K minus two K minus two zero zero two. अब यहाँ से इसको आगे सॉल्व कर लेंगे। आगे ये मेरे पास बन गया, ये हमारे पास क्या बन गया अब one minus two four minus four is equal to three K minus two, corresponding elements को सब्ट्रैक्ट कर लिया इस मैट्रिक्स से इस मैट्रिक्स को, minus two K minus zero minus two K four K minus zero it is four K minus two K minus two. अब के निकालना बहुत आसान है, किसी भी कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को इक्वल कर लेंगे क्योंकि दोनों मैट्रिसेस इक्वल हैं, तो इक्वल हैं तो ये चीज़ इसके बराबर होगी, ये चीज़ इसके बराबर होगी, ये इसके और ये इसके। तो जहाँ हम मर्जी से हम के को देख लेंगे। अब यहाँ से देखा three K minus two is equal to one, three K is equal to three K equals to one. यहाँ से भी देख लें तो minus two equal to minus two K, minus से माइनस साइन गया, के इक्वल्स टू वन। अब यहाँ पे जो मैंने तुम्हें बात सिखानी है वो ज़रूरी है, वो समझने वाली बात है। एक बार जेई एडवांस में एक ऐसा क्वेश्चन आया था और वहाँ पे भी ऐसा नोन निकालना था, बट गड़बड़ क्या थी। अब यहाँ तुम यहाँ से के निकालो तो भी वन आया, यहाँ से निकाला तो भी वन आया, कहीं से भी निकालोगे वन ही आएगा। पर अगर ऐसा होता कि यहाँ से के निकलने पे वन आता, यहाँ से निकलने पे टू आ जाता, यहाँ निकलने से थ्री आ जाता, तो इसका आंसर होता no possible value of K. तो ये ध्यान रखना है कि अगर अननोन की वैल्यू सब एलिमेंट से डिफरेंट आ रही है तो there will be no possible value, वो हर जगह से सेम आनी चाहिए। फोर के इक्वल टू फोर के वन ही आएगा। तो ये इस तरह के क्वेश्चन में ध्यान रखना होता है कि आपका जो अननोन है, जब आप दो एलिमेंट्स को इक्वलाइज कर रहे हो मैट्रिसेस में, दो मैट्रिसेस अगर इक्वल हैं और आप उनके कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को इक्वलाइज कर रहे हो तो आपके पास अननोन की वैल्यू सब जगह से सेम आनी चाहिए। इस कंसेप्ट को आईआईटी वाले ने एक बार हमारे से पूछा हुआ है, तो ये भी आपने जो है वो ट्राई करना है। और आज इस एक्सरसाइज से पहले कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स हैं, अगर मैं बात करूं तो जो एग्जाम्पल्स हैं आपके 3.2 से पहले वो सब कॉपी पे आपने नोट डाउन करने हैं, ठीक है। कल इसको मैं कंक्लूड कर दूंगा, हमारे पास कुछ ही क्वेश्चंस बचते हैं, कल ये एक्सरसाइज ख़त्म हो जाएगी, फिर हम अगला कंसेप्ट करेंगे। तो आज आपको बहुत काम है, एग्जाम्पल्स सारे के सारे 3.2 से पहले वाले सॉल्व करने हैं, इस एक्सरसाइज को सॉल्व करना है और फिर हमने आगे बढ़ना है। और आप लोगों को फिर एक बार फिर वही बात जो मैं बता रहा हूँ कि आप लोगों ने अब रुकना नहीं है, स्टडी जो है वो कंटिन्यूटी में करनी है, बोर्ड क्लास है और मेरा टारगेट है कि मैंने आपको मैक्सिमम पार्ट, जब तक भी ये लॉकडाउन चलेगा, आपकी क्लासेस रेगुलरली चलने में भी जितने भी दिन लगेंगे तब तक हमने कंटिन्यूसली स्टडी को जारी रखना है। कोई भी इस लॉकडाउन को स्टडी के बीच में आने नहीं देना है। आपको मैंने सारा का सारा जो भी पार्ट है जिस भी तरीके से कवर करना है वो मैं करता चलूँगा, पर ज़रूरी है कि आप सब लोग इससे जुड़ें और जो आपके क्लास फेलोज़ इससे जुड़ नहीं पाए हैं उनको भी जोड़ो, उनको भी इसके लिंक जो है लेक्चर के भेजा करो। कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं कि वो ग्रुप में ना हो, उनको भी आप इन लिंक्स को ज़रूर दें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा पाएँ। टिल then मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। Thank you.